नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel learn to earn by K R. So friends, today would be discussing about share बाजार। शेयर बाजार में हम लोग डिस्कसिंग करेंगे निफ्टी के बारे में, निफ्टी बैंक के बारे में, global sentiment, FII data, Vodafone Idea का रिजल्ट एंड Vedanta का डिविडेंड से related update and fund से रिलेटेड। तो इन सभी चीजों का चेक करेंगे। एंड फ्रेंड, आज का दिन शानदार जबरदस्त था, जहां पर निफ्टी में शानदार सबसे पहले गिरावट हुई, 22,054 का लो बनाया एंड हाई देख सकते हैं 22,432 का। एक तरफा नीचे का मूव लगा एंड लगा कि जैसे अब बाईस हजार 22,000 ब्रेक कर जाएगा एंड then sharp reversal था। मॉर्निंग आवर्स में जो वीडियो बना था क्लियरली स्टेट किया गया था कि ग्लोबल सेंटीमेंट बहुत पॉजिटिव है एंड यहाँ से तेजी बन सकती है। एक रीजन था सबसे पहला global, global sentiment positive and दूसरा था वीकली एक्सपायरी में सेकंड हाफ एस, एस, एस एक्सपेक्टेड इसमें उछाल बना एंड अच्छी खासी सबको प्रॉफिट भी आया होगा। uh, अब इसके लिए नया सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस है, तो देखिए 22,250 300 के रेंज में इसके लिए सपोर्ट बनेगा। ये जो लाइन देख रहे हैं ये इसके लिए सपोर्ट का काम करेगा एंड प्लस थ्री फिफ्टी भी सपोर्ट का काम करेगा एंड ऊपर में रेसिस्टेंस बनेगा 22,500 के रेंज में। अभी ये फिर से हो सकता है रीटेस्ट करने आए एंड फिर अच्छा खासा फिर आज से आपको रिवर्सल देखने को मिल जाए। आ, इस और फ्रेंड अब मूव करते हैं टुवर्ड्स बैंक निफ्टी, जहां पर देख सकते हैं 289 पॉइंट का तेजी देखने को मिला, 0.61% का उछाल था। देख सकते हैं 47,340 का लो बनाया एंड 48,000 को ब्रेक किया। अच्छा खासा ब्रेक करने के बाद देख सकते हैं या सबसे पहले तो गिरावट हुई देख सकते हैं एंड then after फिर शार्प रिवर्सल। तो फ्रेंड अच्छा खासा वीकली एक्सपायरी में अच्छा खासा पैसा बनाने का आज मौका मिला था मार्केट में। अब इसके लिए सपोर्ट बनेगा 47,950 900 के रेंज में, देख सकते हैं 47,850 900 के रेंज में बनेगा सपोर्ट एंड ऊपर में रेसिस्टेंस बनेगा फ्रेंड 48,250 से 48,300। एक एक्स्ट्रा जीरो है, इसको डिलीट कर देना है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, अब ग्लोबल सेंटिमेंट यानी अमेरिका मार्केट का भी क्या स्थिति है, तो देख सकते हैं अमेरिका देख सकते हैं बिल्कुल एक सीमित दायरे का ट्रेड है, 100 पॉइंट का उछाल है। नैस्डैक में 53 पॉइंट का उछाल है, पर्सनल के तब में सब में देख सकते हैं 0.30, 0.31, 0.32, यानी कि यहाँ पर अभी अभी स्टिल बुलिशनेस इंटैक्ट है, अभी भी अच्छा मार्केट यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ग्लोबल सेंटिमेंट अभी भी पॉजिटिव है। स्मॉल कैप में हालांकि 0.32% का गिरावट देखने को मिल रहा है। आप कमोडिटी मार्केट में चेक करेंगे तो गोल्ड में 0.65% का गिरावट है, देन आफ्टर दैट सिल्वर में बिल्कुल 0.04 एक सीमित दायरे का ट्रेडिंग है, क्रूड ऑयल में 0.67% का उछाल है। आ, आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, चलिए FII data को चेक करते हैं, जहां पर देख सकते हैं आज के दिन में थोड़ी बिकवाली कम गई है, 776 करोड़ का सेलिंग किया है, उसके अगेंस्ट में डीआई ने 2127 करोड़ का देख सकते हैं बाइंग किया है। नेट टू नेट चेक किया जाएगा तो माइनस करने के बाद यहाँ पर बाइंग देखने को मिला, जो कि इस कारण से जो रहता है आज इतनी बड़ी तेजी बनी है मार्केट में। ओवरऑल अगर तीन, तीन चार दिनों का डाटा को चेक करेंगे तो थर्टींथ मई को 4498, फोर्टीन मई को 4065 एंड फिफ्टीन मई को two thousand, two thousand eight thirty two, यानी कि यहाँ पर देख सकते हैं लगातार गिरावट हो रहा है, सेलिंग यहाँ पर कम देखने को मिल रहा है एफआई की तरफ से।
FI index को चेक करेंगे फ्रेंड तो यहाँ भी 742 करोड़ का इन्होंने सेलिंग किया है, यहाँ भी बिकवाली थोड़ी कमी है। And FI index option में यहाँ देख सकते हैं one twelve thousand six ninety six crore का इन्होंने बाइंग किया है। उसके अलावा एफ आई स्टॉक में चेक करेंगे, स्टॉक में चेक कीजिएगा तो यहाँ देख सकते हैं two thousand six seventy three crore का सेलिंग किया है and F I stock option में थ्री फिफ्टी फाइव करोड़ का भी सेलिंग किया है। तो F I net to net selling ही कर रहे हैं, लेकिन अच्छी चीज़ है कि सेलिंग थोड़ी कमी है, में कमी गिरावट देखने को मिल रहा है, ये कहने का मतलब है। Vodafone idea का रिजल्ट को चेक करेंगे तो नेट लॉस जो रहता है वाइडन हुआ, यानी लॉस बढ़कर आ रहा है seven thousand six seventy four crore का। एंड आरपू जो रहता है at one forty six. Revenue from operation जो रहता है इंक्रीज किया marginally ten thousand six hundred six crore from ten thousand five thirty one in the same quarter, यानी कि लास्ट ईयर से चेक करेंगे तो रेवेन्यू में थोड़ी सी यहाँ पर थोड़ा रेवेन्यू थोड़ा बढ़कर आ रहा है यहाँ से, और आरपू में भी थोड़ा सुधार देखने को मिल रहा है, लेकिन लॉस जो रहता है लॉस थोड़ा और बढ़कर आ रहा है। हम लोग उसको कंप्लीटली भी थोड़ा चेक करते हैं कि रिजल्ट कैसा आया है। तो फ्रेंड ये आपका लास्ट ईयर का रिजल्ट है, कंपनी ने आज रिजल्ट अनाउंस किया, ये प्रीवियस क्वार्टर का रिजल्ट है। यहाँ चेक करेंगे फ्रेंड कंपनी का इनकम को तो वन देख सकते हैं one lakh six thousand three ninety three का है, लास्ट ईयर था one lakh six thousand two fifty seven का, यानी ईयरली बेसिस में इनकम में जंप है। क्वार्टरली बेसिस में one lakh six nine, one lakh six thousand nine eighty से गिर करके one lakh six thousand three ninety three, यानी क्वार्टरली बेसिस में गिरावट है। अब इस इनकम को जनरेट करने में कितना खर्च हुआ तो वन लाख एटी थ्री देख सकते हैं, प्रीवियस था one lakh seventy and previous quarter में था वन लाख एटी फोर। दोनों को अगर माइनस करेंगे हम इनकम और एक्सपेंस को तो आपका आ जाएगा प्रॉफिट बिफोर एक्सेप्शनल आइटम। तो उसको जरा चेक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है seventy six thousand six hundred thirty three का लॉस है। अभी लास्ट ईयर था सिक्सटी फोर थाउजेंड का लॉस, देखिए लॉस बढ़ गया, बढ़कर आ रहा है, यानी कि क्वार्टरली ईयरली बेसिस में रिजल्ट खराब हो गया एंड क्वार्टरली बेसिस में seventy seven thousand four hundred eleven से लॉस घट करके seventy seven thousand six thirty three, यानी कि क्वार्टरली बेसिस में थोड़ा लॉस कमा है एंड ईयरली बेसिस में बढ़कर आ रहा है। तो बहुत ही मिला जुला सा रिजल्ट यहाँ देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट को चेक करते हैं, यानी टैक्स माइनस करने के बाद कितना आया है। तो ये देख सकते हैं seventy six thousand seven forty six का अभी है, लास्ट ईयर था sixty four thousand one eighty nine, previous quarter में था sixty nine thousand eight fifty nine, यानी लॉस जो रहता है ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस दोनों में बढ़कर आ रहा है। तो रिजल्ट फ्रेंड उतना बढ़िया नहीं है, या फिर कह सकते हैं थोड़ा मिला जुला सा रिजल्ट है because revenue में थोड़ा सा जंप देखने को मिल रहा है। तो अब सब कुछ डिपेंड करेगा मार्केट के सेंटिमेंट के ऊपर डिपेंड करेगा। अब है आरपू को चेक करेंगे, आरपू यानी एवरेज रेवेन्यू पर यूजर क्या है, तो ये बता रहा है कि फ्रेंड ये ग्रो किया यानी बढ़ा है, आरपू बढ़कर आ रहा है, 146 का आरपू अभी है एंड ये देख सकते हैं फ्रॉम 145 प्रीवियस क्वार्टर में 145 यानी आरपू बढ़ रहा है एंड लास्ट ईयर था 135 यानी ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस में आरपू में आरपू बढ़कर आ रहा है। उसके अलावा it posted a highest post merger EBITDA of 2180 crore up 5.4% on year on year basis. EBITDA margin 440.9% है एज अगेंस्ट, यानी मार्जिन थोड़ा सा ग्रो किया है।
तो कुछ चीज़ें पॉजिटिव है, कुछ चीज़ें नेगेटिव देखने को मिल रहा है। उसके अलावा जो मैनेजमेंट की तरफ से अपडेट आ रहा है फोर जी ग्रोथ की, के लिए, we registered a growth in ARPU and four G subscriber यहाँ पर बताया जा रहा है। फॉर इलेवन ग्यारह सक्सेसिव क्वार्टर में ग्रोथ देखने को मिल रहा है और equity fund raise of 215 billion will enable to kick start investment cycle to expand our 4G coverage as well as launch 5G services. तो जो इन्होंने फंड रेज किया किस चीज के लिए यूज करेंगे, to meet the industry opportunity. तो इस चीज को 4G एंड 5G को एक्सपेंशन के लिए we are engage in with our lenders for trying tying up debt funding towards execution of our overall network expansion. तो यहाँ पर नेटवर्क एक्सपेंशन के लिए यूज कर सकते हैं। वी द टेलको रिसेंटली इन्होंने रेज किया है 18,000 करोड़ थ्रू लार्जेस्ट एफपीओ जब भी आया था उसमें उसका अपडेट है। एंड उसके अलावा इनका ये भी कहना है कि डेट फंड रेसिंग करेंगे। The telco said it is in discussion with consortium of bank to raise 25,000 crore and additional non fund based up to 10,000 crore. तो यहाँ पर फंड रेज की करने की बात कर रहे हैं थ्रू बैंक। उसके अलावा एक और अपडेट है, यहाँ पर बताया जा रहा है कि telco said it 4G subscriber continue to grow for 11th successive quarter. 4G subscriber stood at 126.3 million at the end of quarter 4 financial 2024 and 122.6 million in quarter 4 2020। यानी कि देख सकते हैं अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला है, जो कि एडिशन है 3.7 million 4G subscriber over the last one year. Overall subscriber base जो रहता है इनका स्टूड है 212.6 million. The data traffic for the quarter witnessed a year growth of 4.3%। तो बहुत सारे चीज पॉजिटिव यहाँ देखने को मिल रहा है फ्रेंड, सब कुछ डिपेंड करेगा कल मार्केट के सेंटीमेंट के ऊपर। अब है Vedanta को लेकर के, जहां पर Vedanta ने इलेवन रुपीज का डिविडेंड अनाउंस किया, यानी एक शेयर पे आपको मिलेंगे इलेवन रुपीज। कंपनी डिविडेंड के थ्रू 4,089 करोड़ का डिविडेंड दे रही है। एंड प्लस इसका रिकॉर्ड डेट जो फिक्स किया गया है वो देख सकते हैं 25th May 2024 is the record date for purpose of payment. उसके अलावा कंपनी फंड रेज कर रही है 8,500 करोड़ का फंड रेज। तो इससे रिलेटेड वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है, आप उसको चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड ये था complete update about share market. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.